इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं instagram ko mobile mein hide kaise kare, यानी कि इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को कैसे छुपाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा मेरा डायलर, यहाँ पे मैंने ओपन किया और यहाँ पे जस्ट हम एक कोड डालेंगे। यहाँ पे मैंने अपना कोड डाल दिया। यहाँ पे कोड डालने के बाद यहाँ पे हैश हम डालेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइड ऐप के अंदर इंस्टाग्राम खुल गया, यानी कि इंस्टाग्राम मेरे फ़ोन से गायब हो चुका है और यहाँ पे एक कोड डालने के बाद यहाँ पे इंस्टाग्राम आ गया। तो इस प्रकार से अगर आप भी इंस्टाग्राम को छुपाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर, आप चाहते हैं एक कोड डालें तो यहाँ पर इंस्टाग्राम खुल जाए और हमारे मोबाइल फ़ोन से इंस्टाग्राम गायब हो जाए, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इंस्टाग्राम को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर छुपाना, हाइड करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, आपको हल्का नीचे के साइड में आना है और यहाँ पे आपको एक प्राइवेसी नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको प्राइवेसी नाम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे प्राइवेसी पे जैसे आप आ जाते हैं, आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको ऐप लॉक और हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हाइड ऐप वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा, तभी आप इंस्टाग्राम को हाइड कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। वीडियो को छोड़ के जाइएगा, आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे हाइड ऐप पे आने के बाद अब आपको इंस्टाग्राम को ढूंढ लेना है। नीचे के साइड में आपको इंस्टाग्राम देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है तो ऊपर के साइड में आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इंस्टाग्राम को ढूंढ लेना है और यहाँ पे जैसे इंस्टाग्राम आ जाता है, इसका बगल में यहाँ पे जो बटन है इसको आपको ऑन कर देना है। यहाँ पे ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको प्राइवेसी पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे अगर आपका पहले से सेट है तो यहाँ पे सेट नहीं करना है, अगर सेट नहीं है तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे छह अंक का एक प्राइवेसी पासवर्ड बना लीजिए। तो यहाँ पे सिंपली मैंने अपना प्राइवेसी पासवर्ड बना लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर देना है। सिंपली आप अपने हिसाब से यहाँ पे कुछ भी आंसर डाल सकते हैं। आंसर आपको याद रखना है, जब भी आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो इससे आप रीसेट कर सकते हैं। ओके वाला बटन पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक एक्सेस कोड बनाने के लिए बोला जाएगा। एक्सेस कोड का मतलब ये होता है, आप अपना डायल बटन पे जो कोड डालिएगा वही कोड डालने के बाद आपका इंस्टाग्राम खुलेगा, आपको दिखेगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक नया एक्सेस कोड बना लेना है। शुरू में हैश वाला बटन दबा दीजिए, जो भी कोड आप बनाना चाहते हैं, जो भी कोड से आप इंस्टाग्राम को खोलना चाहते हैं, यहाँ पे वो वाला कोड यहाँ पे डाल देना है आपको। कोड डालने के बाद सिंपली लास्ट में भी आपको हैश वाले बटन दबाना है और यहाँ पे सिंपली आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ये सभी सेटिंग कर लेते हैं, सिंपली आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, बाहर आना है और यहाँ पे डायल वाले बटन को आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे मैं आपको कोड डाल करके दिखा देता हूँ हमारा इंस्टाग्राम खुलता है या फिर नहीं खुलता है। यहाँ पे सिंपली हम वो वाला कोड डाल देते जो मैंने यहाँ पे अभी सेट किया है। कोड डालने के बाद यहाँ पे हैश वाला बटन दबाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम खुल गया और मेरे फ़ोन के अंदर से इंस्टाग्राम गायब हो चुका है, यहाँ पे इंस्टाग्राम नहीं है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।